किसी ने क्या खूब कहा है कि अगर रिश्तों की गांठें खुल सकती हैं तो उन रिश्तों के धागों को नहीं काटना चाहिए। मैं Jay Uttrani स्वागत करता हूं आपका आपके अपने youtube channel uttraniclasses में। फ्रेंड्स, आज से हम vector space की ये सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। आज ये हमारा फर्स्ट वीडियो लेक्चर। आज हम केवल vector space क्या होता है उसकी Definition पे डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा, vector space की Definition में काफ़ी सारी वर्डिंग यूज होती है। जैसे आप उसमें देखोगे तो इंटरनल कंपोजिशन या उसी को वेक्टर एडिशन भी कहते हैं, एक्सटर्नल कंपोजिशन या उसी को स्केलर मल्टीप्लिकेशन भी कहते हैं। अब क्योंकि वेक्टर एडिशन और स्केलर मल्टीप्लिकेशन वर्डिंग यूज हो रही है तो वेक्टर क्या होता है, स्केलर क्या होता है, ये भी पता होना चाहिए। तो आइए बारी बारी से पहले इन एक दो चीज़ों को डिस्कस करते हैं, फिर आते हैं vector space की Definition पे। देखिए, अगर वेक्टर के मेंबर की बात करें तो उसको वेक्टर कहेंगे यहाँ पे, ठीक है, कहते भी हैं। और रही बात स्केलर की, तो फील्ड वर्डिंग यूज होगी, है ना। वेक्टर किसी vector space किसी ना किसी फील्ड के ऊपर जनरेट करता है, तो अगर फील्ड के मेंबर की बात करें तो उसको हम स्केलर कहेंगे। आइए समझते हैं इंटरनल कंपोजिशन और एक्सटर्नल कंपोजिशन। यहाँ पे मैंने लिख दिया है, देखिए आर मान लेते हैं कोई भी सेट है, ठीक है, और आर में कोई भी दो मेंबर ले लेते हैं, फॉर एवरी कोई भी प्रॉपर्टी है तो आप जानते हो सेटिस्फाई करती है। यहाँ पे मैंने लिख दिया है R be any set if A star B belongs to R for every A B belongs to R, है ना। कोई भी ए बी आर का ले लें और ए स्टार बी भी आर में बिलोंग करना चाहिए, और इस तरह से बिलोंग करना चाहिए कि ए स्टार बी यूनिक आना चाहिए, ठीक है। मतलब स्टार बाइनरी ऑपरेशन की जितनी भी प्रॉपर्टी होती है उसको सेटिस्फाई करना चाहिए। Then star is known as the internal composition, that is a binary composition defined over the vectors is called internal composition vector addition, ठीक है। सिंपली अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप ये जम-, आ, समझ लो कि वेक्टर के ऊपर जो बाइनरी ऑपरेशन हमने अप्लाई किया, यहाँ पे मैंने लिख दिया ना binary operation defined over the vectors, ठीक है, मतलब वेक्टर्स के ऊपर जो भी बाइनरी ऑपरेशन डिफाइन हो रहा है या ऑपरेट हो रहा है उसको हम इंटरनल कंपोजिशन या वेक्टर एडिशन कहेंगे, ठीक है। इतनी बात तो समझ में आ गई। अब एक्सटर्नल कंपोजिशन क्या होता है, आइए उसको भी समझ लेते हैं। Let V be the set of vectors, ठीक है, वी में मान लेते हैं कि वेक्टर्स का सेट है, इसमें कई सारे वेक्टर्स आते होंगे, एफ कोई फील्ड है, ठीक है, एफ बी ए फील्ड। अब यहाँ पे vector space जब पढ़ोगे तो ये फील्ड आर भी फील्ड जनरेट कर जाता है, आप जानते हो कॉम्प्लेक्स नंबर भी हो जाता है। तो तो उस एफ की जगह पे आपको आर, सी ये सब भी, आर मतलब रियल नंबर, कॉम्प्लेक्स नंबर, ये सब देखने को मिलेगा, ठीक है। F be a field, then a binary operation define between the vectors and scalar, मतलब ऐसा बाइनरी ऑपरेशन हो जो वेक्टर और स्केलर के ऊपर डिफाइंड हो, किस तरह से, है ना, वो यहाँ समझेंगे। इज कॉल्ड एक्सटर्नल कंपोजिशन, उसको हम एक्सटर्नल कंपोजिशन या एक और वर्डिंग होती है स्केलर मल्टीप्लिकेशन, मतलब किसी स्केलर का मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, किसके साथ, वेक्टर के साथ, ठीक है। दैट इज इफ ए ऑपरेशन या कंपोजिशन, जो भी आप वर्डिंग दे लो, इसको डिनोट करने के भी कई तरीके होते हैं। Group theory में मैंने बताया था, उसके वीडियो लेक्चर भी बने हुए हैं, आप चाहो तो playlist से उसको देख सकते हो। A composition alpha belongs to V for every alpha belongs to V and A belongs to F, मतलब ए क्या है, स्केलर है, फील्ड का मेंबर हो गया, अल्फा वेक्टर का मेंबर हो गया, और ए कंपोजिशन अल्फा कहाँ पे, उस भी में फॉर्म करे, अगर ऐसा होता है और ए कंपोजिशन अल्फा यूनिक होता है, then composition is called external composition, है ना, ये ऑपरेशन जो भी कर लो, है ना, इज कॉल्ड एक्सटर्नल कंपोजिशन। अब इसी को हम स्केलर मल्टीप्लिकेशन करते हैं। सिंपली आप ये जानो कि वेक्टर्स पे जो बाइनरी ऑपरेशन डिफाइंड हुआ उसको वेक्टर एडिशन या इंटरनल कंपोजिशन कह देंगे, ठीक है। और स्केलर और वेक्टर के बीच में जो बाइनरी ऑपरेशन डिफाइंड हुआ, यहाँ हम हमने, हमने ऑपरेट किया, उसको हम एक्सटर्नल कंपोजिशन या स्केलर मल्टीप्लिकेशन या याद करने के लिए आप इस तरह याद करना कि यार स्केलर है मल्टीप्लाई कर रहे थे, स्केलर मल्टीप्लिकेशन वर्डिंग यूज कर रहे थे, है ना, और वेक्टर पे जो कर रहे थे उसको वेक्टर एडिशन कर रहे थे। आइए समझते हैं vector space की Definition को। V be the non empty set of vectors, ठीक है, भी मान लीजिए कोई वेक्टर्स का सेट है, है ना, नॉन एम्प्टी इसलिए वर्डिंग यूज करते हैं क्योंकि उसमें कोई ना कोई एलिमेंट तो होगा, बिना एलिमेंट के कोई प्रॉपर्टी कोई Definition बनेगी नहीं, ठीक है। And F be a field, F field हो गई, ठीक है, उसमें स्केलर टाइप के मेंबर आएंगे, इसमें वेक्टर टाइप के मेंबर आएंगे बी में। Then an algebraic structure V plus dot, ठीक है, आपको पता है vector addition scalar multiplication, plus और डॉट दो ऑपरेशन यूज होते थे, इसीलिए ये स्ट्रक्चर जो डिफाइन करते हैं बी प्लस डॉट, है ना, इस तरह से डिफाइन करते हैं, together with two binary operation vector addition, है ना, और scalar multiplication is said to be a vector space over field F, ठीक है, over F over field F बातें की है ना। If this structure satisfy the following condition, ये पांच कंडीशन जो मैंने लिखी हैं ये मेन है, ये पांच कंडीशन आपको याद होनी चाहिए। इतनी चीज जो मैंने लिखी है इसको तो आप अपनी लैंग्वेज में बना के लिख भी दोगे एग्जाम में, ठीक है। और Definition पूरी मैंने प्रॉपरली जो भी समझाता हूँ उसको लिख देता हूँ।
ताकि आपको समझने में और मुझे समझाने में थोड़ी आसानी हो जाए और आप उसको नोट भी कर सको, ठीक है। तो देखिए पहली प्रॉपर्टी क्या है, V प्लस B में क्या है, वेक्टर टाइप के मेंबर आएंगे, प्लस है ना, वेक्टर एडिशन था, ठीक है, वेक्टर के साथ वो उस प्लस को लेंगे ही। इज एन अबेलियन ग्रुप, मतलब ये अबेलियन ग्रुप फॉर्म करना चाहिए। अब भैया अबेलियन ग्रुप क्या होता है, मतलब कोई सेट ले लिए है ना, यहाँ पे भी ले लिए प्लस, ये भी इस प्लस के साथ पांच प्रॉपर्टी को होल्ड करे। कौन कौन सी, closure, associative, existence of identity, existence of inverse और कम्यूटेटिव लॉ, ठीक है। अगर इन पांचों प्रॉपर्टी को होल्ड करता है तो उसको कहेंगे abelian group. Second, A in bracket alpha plus beta is equal to A alpha plus A beta. अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, मतलब इस स्केलर को डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है इस पे और इस पे, मतलब डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ये स्केलर सेटिस्फाई करना चाहिए, ठीक है। अब ऑब्वियस है कहीं भी आप इसमें अल्फा बीटा ए बी जो भी लोग लिखोगे उसको फॉर एवरी करके अल्फा बीटा गामा थीटा ये सब अगर वर्डिंग आए तो है ना, ये आप समझ जाना कि ये वेक्टर के हैं, उसको बी में बिलोंग करा देना। और ए बी सी डी ये स्केलर होंगे तो ये फील्ड के मेंबर होंगे, उसको फील्ड एफ में दिखा देना। अच्छा, Definition के बाद जब आप उस फील्ड पे आओगे, जैसे vector space ना इस तरह से दिखाते हैं कि है ना vector space किसी फील्ड के ऊपर जनरेट हो रहा है, तो उस एफ की जगह पे आप आर को देखोगे या सी को देखोगे, ठीक है। तो वो तो आगे की जब चीज़ें आएंगी तो वहाँ पे क्लियर हो जाएगा। वहाँ पे कहते हैं वेक्टर, रियल vector space है ना, क्योंकि उस vector space को आर के ऊपर जनरेट करते हैं, बनाते हैं, ठीक है। Third, A plus B bracket के बाहर अल्फा। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे इस वेक्टर का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है ना, राइट से, यहाँ लेफ्ट से हो रहा था, यहाँ राइट से इस वेक्टर का डिस्ट्रीब्यूशन है इस स्केलर पे, ठीक है। तो मतलब पहला अबेलियन ग्रुप होना चाहिए, दूसरा लेफ्ट से स्केलर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करना चाहिए, राइट से वेक्टर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करना चाहिए, ठीक है। इन चीज़ों को आप प्रॉपरली वे में याद रखना, ठीक है। Fourth, A B alpha is equal to A B alpha, यहाँ पे एसोसिएटिव लॉ होल्ड हो रहा है स्केलर और वेक्टर का, स्केलर और वेक्टर का एसोसिएटिव लॉ होल्ड करना चाहिए। For every alpha belongs to V and for every A B belongs to F, ठीक है। One alpha, one multiplied by alpha आप कर सकते हो, डॉट अल्फा कर सकते हो, is equal to alpha, obvious से वन है, आइडेंटिटी है, है ना, तो उसको मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी किसी भी चीज़ के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वो अल्फा देगा, है ना। इस टाइप की प्रॉपर्टी होल्ड करनी चाहिए। अल्फा कहाँ है, बी का मेंबर है, वन स्केलर है तो वो एफ का आएगा, ठीक है। मतलब इतनी अगर पांच प्रॉपर्टी होल्ड करता है कोई भी, भी किसी भी एफ के ऊपर, तो कहेंगे this vector space V over F is denoted by V F, ठीक है। उसको vector space कर देंगे। और ऐसा vector space बन किसके रहा है ऊपर, एफ के ऊपर, है ना, और इसको इस तरह से डिनोट कर देंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। जय हिंद।